Golgappa expert. Freezer में से निकाल करके रात को देसी घी ना डब्बे में रख दिया था माइक्रोवेव के अंदर कि वो पिघल जाएगा तो सुबह को यूज़ में करना है, लेकिन वो डब्बा लीक हो गया और आप देखिए इतना ज़्यादा घी निकल गया, मतलब सारा घी आधे से ज़्यादा माइक्रोवेव के अंदर ही था। मैंने बहुत सारा तो निकाल करके फेंक दिया है, जो मुझसे इसमें इस तरीके से निकला वो निकाल दिया। और अब बारी थी माइक्रोवेव की सफाई की। तो वैसे तो मैं माइक्रोवेव साफ़ करना ही था, बट घी का डब्बा लीक हो जाने की वजह से इसको जल्दी करना पड़ा। बाय the way मैं आज आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ कुछ स्पेशल रेसिपी जो कि हमारी होली पर बनाई जाएंगी और होली का मज़ा इन रेसिपीज़ के बिना अधूरा है। साथ ही साथ आपको दर्शन कराऊंगी ठाकुर जी के और राधा रानी के एक स्पेशल जगह के, और बहुत कुछ है आज के वीडियो में, तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा। वीडियो कहीं पर भी पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो मैं बना रही हूँ सबसे पहले भल्ले। मेरे यहाँ मूंग की दाल के दही भल्ले बहुत पसंद किए जाते हैं, तो मैं मूंग की दाल के ही बना रही हूँ। हालांकि इसमें मैंने दो मुट्ठी के करीबन उड़द की धुली दाल भी डाल दी थी। इसको रात भर सोख करके रखा था, सुबह को इसका पानी निकाल करके और मैंने इसको पीस लिया है। अभी ये बना रही हूँ कुछ अलग तरीके से। इसके अंदर मैंने ली थी चार कप के करीबन दाल, तो इसके अंदर एक कप के करीबन मैंने सूजी डाल दी है और सूजी डाल करके अच्छे से फेंट करके थोड़ी देर के लिए ढक करके रख दूंगी। और अभी सबसे पहले फ्रूट का टाइम है, फूड ब्रेक है, तो फूड ब्रेक के बाद में करेंगे शुरुआत कामों की। तो वो तो मैंने रख दी रेस्ट करने के लिए दाल को। और अभी क्या कर रही हूँ, दो कटोरी के करीबन मैंने ली है सूजी। इस सूजी के अंदर डाला है मैंने बहुत थोड़ा सा, लगभग एक करछी के करीबन, बड़ा वाला करछी होती है ना, उसके करीबन घी डाला है और हल्का सा चुटकी भर नमक डाला है। और इसमें मैंने कुछ नहीं डाला है, सोडा वगैरह मैंने कुछ भी नहीं डाला है। पहले इसको अच्छे से क्रम्बल कर लूँगी और क्रम्बल करने के बाद में मैं इसके अंदर थोड़ा गुनगुना पानी डाल करके इसका एक डो लगा लूँगी। हल्का सा पतला लगाना है क्योंकि इसके बाद में सूजी जो होती है ना वो फूल जाती है और अगर पहले ही हम टाइट लगाएंगे तो और ज़्यादा टाइट हो जाएगा। तो देख देख सकते हैं आप इसकी कंसिस्टेंसी। मैंने इसको हाथ से नीट करते करते ही इसको अच्छे से टाइट कर लिया है क्योंकि जो सूजी थी ना वो भी फूलने लगी है और इसको हमें रखने की ज़रूरत नहीं है। मैंने हैंड टू हैंड इसको गूंदा और जितना हमारा ना चपाती का होता है उससे थोड़ा सा टाइट हो गया था। और उसके बाद में इसकी छोटी छोटी बिल्कुल दानेदार गोलियां बना करके इसको लंबा लंबा मैंने बेला है और मैं बना रही हूँ golgappe. और इसमें देखिए इस तरीके से बनाएंगे तो ना आपको इसको रेस्ट करने देने की ज़रूरत है और ना ही आपको इसमें सोडा वगैरह कुछ डालने की ज़रूरत है। तो मैंने इसी टाइम, हाँ बस इस चीज़ का ध्यान रखना है, हैंड टू हैंड बनाते जाना है।
golgappe और हैंड टू हैंड फ्राई करते जाना है, एक साथ बना करके नहीं रखना है, बस बेलते जाना है और रखना रखते जाना है। आपको इसमें करछी लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये खुद ही पलट जाते हैं। तो मैंने इस तरीके से करते हुए ये देखिए इनको मैं बना रही हूँ और इसके अंदर डालती जा रही हूँ और ये दो मिनट के बाद में अपने आप ही फूल करके बिल्कुल पूरे अच्छे से फूल रहे हैं। इसमें मुझे कोई भी करछी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ी और जब लगभग तीन से तीन मिनट या चार मिनट रहेंगे ना तब ये खुद ही पलट जाते हैं। अगर नहीं पलटे जाते तो ये देखिए ये पलट गया ना, तो इसी तरीके से खुद पलट जाएंगे। अगर नहीं पलटे जाते तो आप हल्का सा करछी लगा करके उसके ऊपर घी डाल देंगे तो वो करारे हो जाते हैं।
मेरे golgappe बन करके तैयार हो गए और आप देखो कितने अच्छे बने हैं ना।
सारे golgappe बहुत ही क्रिस्पी बने हैं और फूले फूले बने हैं और इतने सॉफ्ट हैं, मतलब बिल्कुल भी हार्ड नहीं है। ये ना निकालते समय ना एक दो नीचे गिर गए थे और ठक से टूट गए, बिल्कुल चूरा हो गया। मैं आपको दिखाती हूँ। अगर भी एक गोलगप्पा बहुत ही आराम से खट-खट वाले वो हो रही है और बहुत ही ज्यादा क्रिस्पी हैं। पूरा हाथ में लेकर के ऐसे करके देख रही हूँ ना तो पूरा टूट जाएगा। मैं इसका पानी बनाती हूँ और पानी बनाऊंगी मैं खट्टा मीठा, क्योंकि खट्टा पानी ज़्यादा पसंद नहीं आता हमारे यहाँ और मीठा पानी बहुत ज़्यादा मीठा हो जाता है, तो खट्टा और मीठा दोनों बनाऊंगी।
इस तरीके का खट्टा मीठा पानी बनाने के लिए जो मैंने इमली की और गुड़ वाली जो चटनी बनाई हुई थी ना, उसी को दो चम्मच लिया है और उसके अंदर पानी में डाल दिया है। उसके अंदर डाली है मैंने थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, चाट मसाला डाला है, फ्रेश पुदीना अपने गार्डन से तोड़ा है वो मैंने थोड़ा सा डाल दिया है, अमचूर पाउडर डाला है आधा चम्मच और इसके बाद में काला नमक डाला है, थोड़ा सा गुड़ डाला था और उसको अच्छे से मिक्स करने के बाद में मैंने इसके अंदर डाल दिया बूंदी। बूंदी है मसाले वाली। अब ये देखिए मेरा बहुत ही बढ़िया वाला पानी बन करके तैयार हो गया। इसके अंदर डालूंगी मैं थोड़ी सी एक चम्मच या दो चम्मच के करीबन हरी चटनी, जो पुदीने की चटनी होती है ना वो डाल दी थी मैंने, वो शूट करना रह गया। तो ये इस तरीके से बहुत ही खट्टा मीठा पानी बन गया।
अन्वेषा को ना बिल्कुल भी सब्र नहीं हो रहा है <laughs> वो निकाल के खाने के। मीठी खा तो लो।
बहुत बढ़िया हो रहा है।
कितने नंबर?
टेन। सच में, सच में मम्मा जी, मैं एक गोलगप्पा वो हूँ एक्सपर्ट और मैं बता सकती हूँ बहुत अच्छे हैं।
सच में? गोलगप्पा एक्सपर्ट को golgappe कैसे लगे?
बहुत अच्छे लगे।
अभी मैं अलग से निकाल करके देती हूँ, सारे ऐसे मत वो करो। और पानी कैसा बना है?
बहुत बढ़िया बना है।
खट्टा मीठा।
हम्म।
जो दाल थी उसमें से मैंने आधी दाल निकाल ली है और उसके अंदर डाला है हल्का सा नमक और नमक के साथ साथ मैंने डाली है इसके अंदर थोड़ी सी अजवाइन हाथ से क्रश करने के बाद में थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर डाला है, थोड़ा सा गरम मसाला डाला है और इन सबको मैंने मिक्स कर दिया अच्छे से और इसमें कोई सोडा वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं है और इसको अच्छे से फेंट लिया है लगभग एक मिनट के लिए और उसके बाद में मैंने इसे बनाई है बड़ियाँ। तो हमारे यहाँ ना होली पर ये शगन ज़रूर किया जाता है और मैं हर साल ही बनाती हूँ इस तरीके की बढ़िया। आप इसको आलू मटर की सब्ज़ी के साथ में या आलू के साथ में या किसी भी सब्ज़ी में डाल करके बनाएंगे तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और लाइट होती है तो ये क्योंकि मूंग की दाल की बनी है तो डाइजेस्ट करने में भी इजी रहती है और बहुत ही अच्छा किसी भी सब्ज़ी का फ्लेवर अगर आपको बढ़ाना है ना, थोड़ी सी बड़ियों को आपको फ्राई करके कूट करके अपनी सब्ज़ी में मिला देंगे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। मैं बहुत ज़्यादा तो नहीं बनाती बट हाँ थोड़ी सी शगन की वजह से बनाती ज़रूर हूँ। तो ये देखिए मेरी बड़ियाँ भी बन करके तैयार हो गई हैं और इसके बाद में जितना भी बचा हुआ मेरा दाल था ना तो उसके अंदर भी मैं हल्का सा नमक डालूँगी बिल्कुल और कुछ भी नहीं डालूँगी और उसके बाद में इसको फेंट लूँगी अच्छे से। फेंटने के बाद में मैंने यहाँ पर लिया है मस्टर्ड ऑयल और उसको बिल्कुल गर्म करने के लिए रख दिया है और इसके बना लूँगी मैं बड़े। तो भल्ले बना लीजिए या बड़े बोल दीजिए। तो मैं इस तरीके से इसके अंदर जितनी भी दाल बची थी मीडियम साइज़ के बड़े बना रही हूँ। बड़े मेरे बन करके तैयार हो गए हैं। अभी मैंने ली है यहाँ पर 400 ग्राम के करीबन मैदा। इसके अंदर डाला है थोड़ा सा नमक और मैंने डाली है अजवाइन हाथ से क्रश करने के बाद में और डालूंगी इसके बाद में थोड़ा घी। तो 400 ग्राम मैदा के अंदर मैंने डाली है लगभग आधा कटोरी से भी थोड़ा सा कम था वो घी डाला और इसको हाथ से क्रम्बल कर लिया। क्रम्बल करने के बाद में मैंने गुनगुने पानी से इसको गूँथ लिया अच्छे से। 10 मिनट का रेस्ट देने के बाद में मैं बिल्कुल छोटी छोटी सी गोलियां बनाई हैं और इस तरीके से बिल्कुल पतला पतला इसको मैं बेल रही हूँ। और ये बना रही हूँ मैं यहाँ पर पापड़ी, क्योंकि पापड़ी चाट के लिए पापड़ी इसी तरीके से बिल्कुल पतली पतली बनाएंगे ना और एक साथ ढेर सारी ना डाल करके केवल पाँच से छः ही डालें तो ये अच्छे से सिक जाती है। वैसे बहुत जल्दी सिक जाती है, लेकिन इसको करारी करके सेकेंगे तो बहुत क्रिस्पी होती हैं। और इनको ना बनाने के बाद में लगभग दो से ढाई घंटे तक के लिए ओपन में रखना होता है, जिससे कि ये ठंडी हो जाए अच्छे से। और ठंडी होकर के स्टोर करेंगे ना किसी भी चीज़ को इस तरह की की तो ये कभी भी सौगी नहीं होंगी या सीलेंगी नहीं। और थोड़े से मैंने बनाए थे नम, नमक पारे। तो ये सारी चीज़ें मेरी बन कर के तैयार हो गई हैं। इनको ठंडा करने रख दिया और अभी एक और रेसिपी बना रही हूँ। उसके लिए मैंने ली है एक कप सूजी, आधा कप बेसन और इसके साथ साथ एक कप दही डाला है मैंने। और ये खांडवी की तरह लगेगी, लेकिन खांडवी नहीं बना रही हूँ। थोड़ा सा पानी डाला, एक हरी मिर्च डाली है मैंने और इसका मैंने अच्छे से पेस्ट बना लिया, थोड़ा पतला पतला करके। इसके अंदर मैंने हल्का सा नमक डाला और डाली है मैंने मिक्स हर्ब या पास्ता सीजनिंग जो होती है वो डाली है, थोड़ी सी काली मिर्च डाली है, कड़ी पत्ता डाला है, हरा धनिया डाला है, इसको बिल्कुल बारीक चॉप करके मैंने डाल करके अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स कर दिया। और मिक्स करने के बाद में कम से कम 20 मिनट के लिए मैंने ढकने के लिए रख दिया। 20 मिनट बाद मैंने एक थाली के अंदर ग्रीस करके इसको लगा दिया है। थोड़ा थोड़ा बैटर करके डालना है, बहुत ज़्यादा नहीं डालना। और एक कढ़ाई के अंदर मैंने पानी डाला, उसके अंदर एक स्टैंड रख करके इस तरीके से थाली को रख दूंगी। इसको करूंगी लगभग 10 मिनट के लिए स्टीम। जब ये अच्छे से पक जाएगा तो ये थाली निकाल करके पहले ठंडी होने के लिए रखूंगी, उसके बाद में नाइफ की हेल्प से इसको कट कर दूंगी। बिल्कुल लाइन लाइन में इसमें इस तरीके से कट कर दूंगी और उल्टा करके इसको रोल करूंगी। ये बन गए हमारे Suji Roll. अब इसको दो तरीके से खाया जा सकता है। इसी तरीके से हरे धनिया की चटनी और टमाटो केचप के साथ में खा सकते हैं, या फिर दूसरा तरीका है इसकी पतली पतली स्लाइस करके और इसको डीप फ्राई कर लीजिए और ये बन जाएंगे सूजी क्रिस्प।
कितने नंबर?
टेन।
टेन।
इसमें ना थोड़ी थोड़ी पास्ता जैसी आ रही है।
पास्ता जैसी आ रही है क्योंकि मैंने इसमें वही वाली सीजनिंग डाली है।
अच्छा।
हाँ, और ये खांडवी से थोड़ा सा डिफरेंट है।
हम्म।
चलो जल्दी जल्दी खा लो, फटाफट से तैयार हो जाओ, फिर हमें जाना है।
और मैंने थोड़े से Suji Roll के इस तरीके से स्क्वायर में कट कर लिया और इनको कर लिया डीप फ्राई। और ये बहुत अच्छे से फ्राई करना है जिससे कि अंदर का कच्चापन निकल जाए और ये बिल्कुल क्रिस्पी हो जाते हैं। और इसको भी हरे धनिया की चटनी के साथ में खाया जा सकता है। मैंने लगे हाथ सब्जी भी चढ़ा दी है, तो शाम की मैंने सब्जी चढ़ाई है, स्प्रिंग अनियन और पटैटो की सब्जी बना रही हूँ। बहुत टेस्टी बनती है। और मैं तो सुबह में एक ही बार रेडी होती हूँ, तो मैं तो रेडी थी, अन्वेषा रेडी हुई और अब हम निकल गए बाहर।
हम लोग आ गए हैं Iskcon बहुत टाइम के बाद में, मिथि और मैं दोनों आए हैं, तो चलो चलते हैं अंदर।
All glories of Devotees. Jai Radha Gopinath Radha Gopinath Radhe.
तो मैं आ गई, दर्शन बहुत अच्छे से हुए और वहाँ से मैं लेकर के आई ठाकुर जी के लिए कुछ सामान जो कि होली का लेकर के आई हूँ। और बहुत ज़्यादा तो नहीं, जो भी एक दो चीज़ें लेकर के आई हूँ वो आपको दिखाती हूँ। तो सबसे पहले मैं लेकर के आई उनके लिए ड्रेस, और ये है वो ड्रेस, आप देख पा रहे कितनी सुंदर सी ड्रेस है। हालांकि मैं ना येलो कलर की चाह रही थी, लेकिन येलो कलर मुझे दिखा नहीं, तो मैंने एक ये ली है और एक ली है ये वाली। ये देखिए कितनी सुंदर ड्रेस है ना। और ये है हंड्रेड रुपीज़ ईच, तो दोनों ही ड्रेस हंड्रेड हंड्रेड रुपीज़ की मिली है। ये जरकन वाला काम जो होता है ये थोड़ा कॉस्टली होता है। मुझे ट्वेंटी सेक्टर में इस तरह की ड्रेस दिखी नहीं, आ, क्योंकि वहाँ पर होती है तो काफ़ी कॉस्टली होती है, लेकिन ये बिल्कुल नया डिज़ाइन मुझे दिखा है। एक ये कंगन लेके आई हूँ, आप देखिए बहुत ही छोटे छोटे से हैं, ये मुझे फोर्टी रुपीज़ के दिए थे शायद। और ठाकुर जी के लंगोट लेके आई हूँ दो, एक ये छोटा वाला ट्वेंटी का और एक ये बड़ा वाला है, ये थर्टी रुपीज़ का है। गौ माता का ये चार पैकेट, पांच पैकेट, चार पैकेट लेकर के आई हूँ मैं। ये बहुत ही अच्छी धूप होती है गौ माता, अगर आप कभी भी इस्कॉन जाए तो ये वाली धूप जरूर लेकर के आए, बहुत ही हवन जैसी खुशबू आती है। मैं आप देख रहे हैं ये रजनीगंधा के फूल लेकर के आई हूँ स्टिक, और बहुत ही अच्छी खुशबू आती है मुझे, मतलब मेरे फेवरेट है। इसमें से फूल में बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। और मेरे बिल्कुल बराबर में रखा हुआ है सारा सामान एज it is, बस इसके ऊपर कपड़ा ढक करके चली गई थी। अब इन सबको रिफिल करना है। तो दोस्तों आज का वीडियो इतना ही था, उम्मीद करती हूँ आपने एंजॉय किया होगा। कुछ भी अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिएगा। मैं आपसे जल्दी मिलूंगी एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में। Till then be happy, be active, अपना ख्याल रखिए और मस्त रहिए। Bye bye.
क्या खाया?